जैसा कि बाबरी मस्जद को लेकर विवाद चल रहा था कि वहां हिंदू मंदर को गिरा कर उसकी नीफ पर बाबरी मस्जद बनाया गया था ठीक वैसे ही उतर प्रदेश के काशी विश्वरनात में ग्यानवापी में स्थित प्राचीन शिव मंदर को तोड़ कर ग्यानवापी मस्जद बनाया गया था अयोध्यरा मंदर के निर्मान के बाद अब ग्यानवापी का मामला कोट में शुरू हो गया है और इस मामले को ASI यानि की Archaeological Survey of India के द्वारा ग्यानवापी मस्जद का सर्वे किया गया है उस सर्वे की जो रिपोर्ट्स आई हैं उनके अनुसार ग्यानवापी मस्जद भी प्राचीन शिव मंदर को तोड़ कर ही बनाया गया है और जब मस्जद का सर्वे हुआ था उस समय मस्जद के भीतर कई ऐसे अवशेश मिले जिससे ये साबित हो जाता है कि वहाँ पर एक शि मंदर के बाहर उनके सामने नंदी जीज जरूर विराजमान होते हैं और इस मस्जद के अंदर जो फिलहाल में वजू करने का स्थान है वहाँ पर 12 फीट लंबे शिवलिंग के होने की बात सामने आई है अगर आपको वजू करने का मतलब नहीं मालूम तो आपको बता दें जैसे कि हमारे मंदिरों में पानी से हाथ मूँ धोकर ही हम पूजा पाट करते हैं ठीक उसी तरीके से मस्जद में भी हाथ मूँ और कुला किया जाता है नमाज पढ़ने से पहले तो बस उसी स्थान पर शवलिंग के अफशेश मिले हैं इसी पर ASI ने जांच करके एक रिप जान वापी मस्जद भारत में उत्तरप्रदेश राजय के बनारस में स्थित है और इसका निर्मान एक पुराने शिव मंदर की जगह पर किया गया है पर ये हुआ कैसे आईए बताते हैं और इंगजेव ने 1669 में यहां का प्राचीन शिव मंदर ध्वस कर दिया था इस्थ प्रवी शताबदी की शिरुवात में जहांगीर के एक करीबी सहियोगी वीर सिंग देव बुंदेला एक संभावित संरक्षक थे वहें इस मंदर की देख रेक करते थे और उन्होंने कुछ हद तक इस मंदर का रिनोवेशन भी कराया था लगभग 1669 के आसपास और इंगज का नाम रखा गया था ये एक संस्क्रित नाम है और कभीधंतियों के अनुसार इस कुएं को ग्Nowापी में सथित किया गया था क्योंकि वहां पे शिवलिंग था और महादेव ने ही इस ग् किशव लिंगतों धंड रहे ग् bear-ठेशनर ग्यान वापी की मुझन है was ऊधिन ग्यानवापी कॉंप्लेक्स की पूरी जगा को काशी विश्विनात का मंदिर घोशित कर दिया जाए और यह मंदिर के एरिया में ही काउंट होने लगे और मस्जद को डिमॉलिश कर दिया जाए उसको तुड़वा दिया जाए और मंदिर का निर्मान किया जाए वही 1998 में जुमन इंतिवजाम या मच्जित कमिटी ने एक केस फाइल किया जिसमें उन्होंने हाई कोट में जाकर दावा किया कि ये पूरी बाद गलत है और फिर हाई कोट ने लोवर कोट के उपर स्टेट लगा दिया और वह केस वहीं थम गया और 22 साल तक ये केस बंद रहा और फिर 2019 में ये केस वापिस खोला गया और A.S.I. ने सर्वे किया जिसकी रिपोर्ट दिसम्बर में आ चुकी थी और यह साबित हो चुका था कि वहाँ पर एक मंदर था और ऐसे करेबं 36 सबूत इस ग्यानवापी मस्जद में पाए गये हैं जो कि ये बताते हैं कि इस मस् फिल्हाल तो A.S.I. की सर्वे रिपोर्ट को दोनु ही पक्षो में बाट दिया गया है हिंदू और मुस्लिम दोनु ही कमिटी के पास ये रिपोर्ट आ चुकी है और दोनु के ही पास ये पूरे सबूत हैं और सच्चाई क्या है उन दोनु को ही पता है अब कोट का आगे क् फैसला होगा ये तो समय ही बताएगा लेकिन आपकी क्या राय है इस बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव लिखना ना भूलें तो आज के लिए हमारी इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद